नमस्कार दोस्तों कैसे हो आप लोग आज हम इस वीडियो में लास्ट जो हमने question practice के divisibility role के उपर लास्ट वीडियो आपने देखे होगी तो उसी से आगे हम question practice कर रहे हैं फटा फट देखो भाई पहला question है यह 11th question है 10th question मैंने करवा चुका हूँ find the sum of the greatest and the smallest number यहाँ पर इसने बोला sum निकालो जो highest number है greatest number है उनका और smallest number है उनका which may replace k जो k को replace करें in the number इस number में so that the number is divisible by 8 ताकि वो number 8 से divisible हो जाए question को समझो बस आराम से हो जाएगा फिर पहली बात तो इसने बोला है कि sum निकालना है greatest जो number होगा उसको लेके और जो smallest number होगा उसको लेके उन दोनों का sum करना है और वो number कहां से आएंगे वो number ये बोल रहा है which may replace k जो k की जगह पे आएं अच्छा जी k की जगह पे smallest और हमने largest number लेना है लेकिन क्यों लेना है अगर लेके कैसे बताता लेगा कौन सा number वो largest होगा और वो smallest होगा तो भाईया हमें k की जगह पे नमबर रखके देखने हैं 0 से 9 के बीच में जो put करने क ये बाद 8 से डिजबल हो समझगे होगे कानी क्या है अब 36 को 8 से डिजबल ये संख्या को लास्ट की 3 डिजिट होता है डिजबटी रूल 8 का तो k की जगह पे हमने 0 से लेके 9 तक रखके देखना है और जो संख्या 2 आएंगी एक छोटी और एक बड़ी उनको plus करके आंसुर करना है तो भाईया सबसे पहले कि जगहें पे हम स्मोलवज निकालेंगे 0 रखेंगे 0 रखेंगे तो ये 36 क्या 8 से कट है तो भाईया ये तो नहीं कत रहा आठेकं आठ बचेगा कितना बचेंगा साटू अठू छपन बिल्कुल भई एक हमारी स्मॉलस्ट वैलू आ गई अच्छा जी हमें और चेक की नहीं करना है यहां पर स्मॉलस्ट की केस में हमने स्मॉलस्ट पहली यही निकाल ली हमने स्मॉलस्ट वैलू जो लिस्ट वैलू है वो निकाल ली जो इसने क्षिन में डिबांड कर रखी अब इसने बोला ग्रेटेस निकालो तो ग्रेटेस्ट हम यहां से क्यों स्टार्ट करते हैं और उपर की तरफ जाते हैं नो ही रखेंगे 936 बनेगा क्या यह 8 से कट रहा है 8 एक माट बचेगा फिर 6 पर जाएगा तो 8 पर जाएगा फिर बचेगा 13 में से 8 गए तो कितने बचेंगे भई पांच पांच रखने के बाद 56 बचेगा साथ उ आठ उ चपन आठ साथ चपन कटेगा मतलब 909 रखने के बाद यह हमारी संख्या 8 से कट रही है तो मतलब के की जगह पे अगर हम 9 रखते हैं तो यह संख्या हमारी 8 से कंपलीटली डिविजिबल हो जाएगी तो हमारे पास ग्रेटस्ट नंबर आ गया क्या 9 ठीक है जीरो से ना इनके बीच में निकालना है ना 9 से उपर तो कोई संख्या नहीं ले सकते सिंगल डिजिट पूश रखे डबल डिजिट तो है नहीं कि तो हमारे पास 9 भी आ गया जो हाइस्ट है जो ग्रेटस्ट है और स्मॉलस्ट भी है कि हाँ बिल्कु है जी इस डिजिबल बाई बोलाई ये संख्या 8 से डिजिबल है देन दा टोटल पोसिबल पेयर ओफ एक्स और वाई के दो ये जो पेयर है ये निकालना है कितने पोसिबल पेयर है समझ रहे हो कानी तो हमें 8 से चेक करना है तो 8 का डिजिबल्टी रूल क्या कहता है लास्ट की 3 डिजिट कौन सी है ये 6 x और y तो लिख दो भाई 6 x और y ये 8 से चेक करनी है क्या यह यहां पे इन दोनों का पेयर निकालना है जो संख्या को पूट करके कि कि इसको रखने के बाद ये संख्या हमारी 8 से कट जाए और अगर ये संख्या कट नेमारा 8 से पूरा डिविजिबल है यह तो इसने बोल रखा कि डिविजिबल है लेकिन वो पेर बताओ कौन-कौन से कितने पेर आप इसको ऐसे लिख सकते हो 600 पलस में एकस वाई बिल्कुल लिख सकते हैं 600 तो आठ से डिविजिबल है यह भई या सातु आठु छपन आठ साते चपन चपन भई चपन से चपन गया बचा चार और पान आठे चारीज तो 600 तो बिल्कुल आठ से कट जाएगा हमें पता है बच गया क्या एकस वाई जो हमने यहां से निकाला एकस वाई बतलब इसको बने अलग अलग कर लिया यह 600 था ना इसमे वो दोजीरो हों यहां पर दोजीरो होंगी तो मतलब 600 ही होगा 600 होगा वो तो 8 से कटेगा और क्या हो सकते है और 8,9,6,6,6 वो कितना बन जाएगा, नाइशेटिसेख्स हो सकता है, उसमें और लगे झाला जाएगा करौऽाग का इक वो तो भाईया थ्री डिजिट नंबर हो गया तो हम यह नहीं ले सकते हैं 96 तक ले सकते हैं मैंने पेर ऐसे निकाल दी देखो कितने पेर बने x, y के जगावे हम यह सारी संक्या इन में से कोई भी संक्या रखोगे तो भाईया वो 600 कुछ बनेगी संक्या और वो बिल्कुल कटेगे 8 से और वो रखने पे बाद यह संक्या पूरी बन जाएगी उससे यह काटोगे तो यह पूरी संक्या 8 से डिजबल है इसने बोल रख़ा वैसे डिजबल है 8 से अब पेर बताने हैं अब यह गिनो कितने पेर होगे एक, दो, तीन, च्यार, पांच, छे, साथ, आठ, नो, दस, ग्यारा, बारा बारा पेर होगे क्या है यह पर मुझे तो यहाँ पे तेरा पेर लग रहे हैं और तेरा पेर कैसे लग रहे हैं देखो 00 ले लिया, 008 भी दे सकते हैं यहाँ पे हम 008 भी X, Y की जगहे पर क्या 0, 8 भी पूट सक कर सकते हैं, कहने की बात यह है कि 8 से लेके 8 का एक तो पाड़ा, उसके बाद 2 डिजिट तक और देख लो, कितने तब जा रहा है, 3 का डिजिट का सम कर लो, और उसको चेक कर लो, क्या वो 3 से कट रही है, नहीं कट रही है, लेकिन मैंने 9 का भी डिजिट रूल बताया था, वो आप अपलाई करके, और उसके बाद जो रिमेंडर रहा है, उसको आप 3 से काट के देख लो, अगर वो कट रहा है तो ठीक है, कि इसने बोला है, तीन से डिजिवल है, तो 6 और 3 नो ये गया, बच गया 7 और 2 नो ये गया, अच्छे बचा गया 3 और 2 पांच, 5 और 5 दस, 10 बोले तो 1, तो भाईया ये तो 3 से नहीं कट रहा है, रिमेंडर 1 आ रहा है, तो ये ओप्शन हमारा गलत हो गया, उसके बाद इस तो भाईया तो एक रिमेंडर बच रहा है, एक तो बचे गया भाईया, तीन से नहीं कट सकता ये, उसके बाद देखो ये 9 से ये गया, 4 और 5 नो ये गया, 7 और 2 नो ये गया, बचे तीन और 3 च्छे, छे तो भाईया बिलकुल 3 से हमारा कटेगा, तीन दो नी च्छे, तो C अब यहां पर जो में डाउट होता है, वो डाउट ये निकल के आता है, कि यार ये पहले मैंने 9 से क्यों काटा, भाईया एक बात बताओ, यहां पर 3 रखके काटोगे तो भी ऐसे ही काटोगे, नो कहती, इनका मल्टिपली तो है, तो पहले मैंने 9 से काट दिया, तिक तिक जैसे हम 9 का डिविजिबिल्टी रूल डिजिटल सम करते हैं, डिजिटल सम अपलाई करते हैं मैंने आप, बसी दी सी बात यह है, जो संख्या बची, उसको फिर मैंने 3 से काट के देखा, कभी आप यह मैं सोचना, यह 9 से नहीं कट रहा है, तो भाईया यह यह 3 से भी नहीं इंक आप सम कर लो, यह कितना हो गया, एगर ऐसे सोट समझ भी नाए तो, साथ और तीन, दस, दस और चार, चोदा, चोदा, चोदा और पांच, उन्निस, और नो हो गया, वैट, तीन, कितना हो गया, तेतिस, अब इन दो डिजिट में आए, तो इसको भी सिंगल डिजिट ब तो पहले तीन से करके देख लो पहले नो से के लिए हम मैंने आपको उपर करके दिखा दिया मैं इस होट में करूँ का 9 गया यहा थया यह बच गया चार तो बचल तो बारा की 17 अब बारा से देख लो बार 2 से करके देखेंगे तो 4-3-12, co-prime number लिया है मैंने, 3 से मैंने पता कर लिया, 3 से तो ऊजाएगा, नहीं तो ये 3 से नहीं जाएगा, तो 12 पर नहीं जाएगा, इससे जाएगा चेक करने की जरूती नहीं है, आपको लगेगा 12 का divisibility rule तो बताया नहीं था, तो उन दोनों नमबरों से चेक कर लो तो मैंने सबसे पहले तीन से चेक किया तीन से तो मैंने चेक करी चुका होगी तीन से तो कटी नहीं रहा तो मतलब सीधी सी बात है एक से भी नहीं कटेगा तो मतलब वो दूसरे से बेसे कटता रहो मतलब वो पूरी संख्य से 12 से नहीं कटेगा तो सीधा सी B option हमारा मैंने इसलिए सही लगा दिया उसके बाद है ये question find the largest value of K largest बड़ी से बड़ी K की value निकालनी है 0 से 9 के बीच में क्योंकि single digit है K तो 0 से 9 के बीच में आ सकता है दस लेंगे तो double digit हो जाएगा such that six digit number है ये ठीक है इस divisible by three ये तीन से divisible है तो सीधी सी बात है K की value निकालनी है और वो भी कौन सी largest largest निकालनी है तो सबसे पहले 3 का divisibility rule क्या है भई digital sum कर दो, digital sum बोले तो 9 से 4, 5, 9 ये गया है ना तो यहाँ पे हम की जगह पे क्या value put करें कि भई या वो 9 से divisible हो जाए तीन से divisible हो जाए पूरी पूरी कटे तो आप की जगह पे 9 रखो 9, 9, 9, 9, 9, 9, 9, 19 19 तो भी आप बनेगा 19 कितना बनेगा 1 पलस में 9 कितना हो जाएगा 10 और 10 बोले तो 11 तो भी यह तो कटेगा नहीं रिमेंटर बच गया तीन से नहीं कटेगा तो आप और क्या रखें के के जगह पे हम रखते हैं क्योंकि यह संक्या तो कटी चुकी ना 45 तो नों से ठीक है तो अब हम क्या रखें समझ में आया होगा कैसे मैं 45 को काट रहा हूँ अगर आप में नहीं आया ना तो आप पहले की जो वीडियो ना वो देखो फिर आपको आराम से समझ में आयागा मैंने ये 45 क्यों काट दिया सीधी सी बात है 9 का डिविजविल्टी रूल मैंने अपलाई कर दिया यहाँ पर जो डिज़िटल समझ वाला मैंतर है वो अपलाई कर दिया मैंने और फिर जो चीज बचेगा ना उसको आप चेक कर लो बिल्कुल एंड में 9 से छोटी वैलू बचेगा क्या वो 3 से कट रही है नहीं कट रही है अब 9 से चेक कर लिए हम यहाँ पर 8 रखते हैं 8 रखा तो 8 एक मार 8 दूनी 16 16 और 1 सतरा सतरा बोले तो 1 पलस में 7 बोले तो 8 8 तो 3 से नहीं कट रही है 7 रख के देखो 7 दूनी 14 और 1 पंदरा 15 बोले तो 1 पलस में 5 यह आजाएगा 6 तो 3 से कट रहा है बिल्कुल तो K की वैलू हम क्या ले सकते हैं K की वैलू हम ले सकते हैं या 7 7 ले सकते हैं यह ओप्शन हमारा ठीक हो जाएगा उसके बाद क्या है इसने लार्ज़श्ट वैलू बोले तो लार्ज़श्ट हम 7 ले सकते हैं चोटी कोई न कोई पूट करके यहां पे तीन से कट जाएगा लेकिन हमें लार्जस्ट बोले तो लार्जस्ट सेवन होगी उसके बाद यह कि उसने यह संख्या है इस डिविजिबल भाई थरी थरी से देन दा सम ओफ पॉसिबल डिजिट इन प्लेस ऑफ स्टार स्टार के विवाऊंगा ऐसे तो तो लों का डिजिटल सम अपनाई गर दो भई यधा तो बही सबसे पहले काटो चहें और कि यह गया प्योकर में 5 बोले तो 7 7 हो गया तो 7 हो गया तो इसने बोला है सम ओफ पॉसिबल वैलू डिजिट इन प्लेस ऑफ स्टार तो स्टार की जगाए पे सबसे पहले हम 0 रखूं तो भाई 0 बोलूँगा तो 7 पॉलस में 0 कितना हो जाएगा यह 7 ही बनेगा 7 तो भाई यह 3 से नहीं कटेगा उसके बाद एक रखूंगा तो 8 बनेगा 8 भी नहीं कटेगा 2 रखूंगा तो 7 दो 9 नो तो बिल्कुल कट जाएगा 3 से तो एक वैलू आगी हमारी 2 उसके बाद अगर मैं 3 रखूंगा स्टार की जगाए पे तो यह बन जाएगा 10 10 भी नहीं कटेगा 3 से चार रखूंगा तो बहिए 11 11 बोले तो 1 प्लस में 1 2 भी नहीं कटेगा 3 से अगर 5 रखूंगा तो 7 प्लस में 2 बोले तो 3 तो धरी से कट जाएगा तो एक आगे वी यह 7 और 5 पांच पांच आगी उसके बाद उसके बाद 6 रख के देखूंगा 7 और 6 कितने होगे 13 बोले तो 1 प्लस में 4 छी तो 12 बोले तो 1 प्लस में 3 बोले तो 4 4 बै 3 यह भी नहीं कटे का 3 साथ हो गया 8 रख के देखूंगा 8 और 7 यह हो गया 8 15 15 बोले तो 16уж 4 प्लस में 6 बोले तो 7 तो यह भी नहीं कटेगा 3 संख्याicon आगे तो यह नमबर हमारा 3 से डिविजबल हो जाएगा तो इनका सम बोला है ना इनका सम करना है तो आठ रूटो दस दस और पांच पंदरा पंदरा बी ऑप्शन हमारा सही हो जाएगा उसके बाद है वट इस दा लिस्ट वैलू सबसे कम वैलू निकालनी एक्सकी सस्थ यह संख्या है इस डिविजब बाइट वैल बोल अच्छे कि 24 बिल्कुल कट रहा है मैं चार यह आपको पहड़ा याद दिला रहा हूं ताकि आपको रिविजन जितना करोगी उतना अच्छा है चार से चेक कर लिए आप तीन से चेक कर लो 517 एक्स 324 अच्छा जी तीन से बोले तो डिजिटल सम लगा दो वाई सात और दो नो ये गया चार और पांच नो ये गया बच गया क्या एक और तीन बोले तो चार बच गया इसने लिष्ट वैलू बोली ना तो लिष्ट वैलू चार में यहाँ पे एक्स पे क्या प्लस करें ताकि वो तीन से कट जाए तो यहाँ पे सबसे पहले आप पूट करो भाई दो लिस्ट वैलू बोली न तो लिस्ट वैलू आप 0 रखोगे तो भी 4 रहेगा 4 3 से निकटेगा 1 रखोगे तो 5 बन जाएगा 2 रखोगे तो 6 बनेगा 6 3 कर जाएगा तो लिस्ट वैलू आई हमारी 2 सबसे पहले स्टेप क्या करेंगे हम सबसे पहला स्टेप करेंगे क्या करें भाई पहला स्टेप सबसे सबसे पहला स्टेप चार और पांच नो ये गया साथ और एक आठ और एक नो नो ये गया बचेगा क्या शिरफ के के बचे हैं तो के के की जगह पे क्या पुट करें ताकि वो तीन से कट जाए तो के की जगह पे आप भाई पुट कर सकते हो एक एक पुट करें जीरो रहेगा एक पुट करें तो एक एक बोले तो दो दो पूत करें तो चयार हो जाएगा तीन यहां पर तीन यहां पर प्लस में टू बोले तो थरी तरी से था पर केकी जगाए डो के बते यहां तो चोदर बोले तो फाइव नो thi जगह पर सब가지 हैं फूंपलस में मुद्धनम पंदशाय करें हैं गती फोदको 220 persistence अजहा उल्जक इन रहे हैं पोड़ाइन तो मेसदा दूपलस में फोले BMW 111 his men त्रफार तिन अठारा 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 अबारा बी ऑप्षन अमारा सही हो जाएगा उसके बाद यह किसिन फाइंट थाइंड ग्रेटेस्ट नमबर निकालना है ये संख्या है विच इज ने उप्शन में क्या चेक करें देखो ध्यान चे देखो सफेंक गर लिखी ए ए भी कि जगे प्रइफ ग्श है और कुछ न अब ऌर सने बोला है कि इन सारी संख्याओं को चेक करो लेकिन जो संख्या तीन से तो liberally between आसा भी होता है जो तीन से liberal शवल हो dislike नहीं होती है जो संख्या 3 से डिजबल होगी वो 9 से भी होगी पर ऐसा जरू नहीं है जो संख्या 9 से डिजबल होगी ना वो 3 से डिजबल होगी ऐसा होता है according to math तो सबसे पहले हम 3 से चेक करते हैं फिर 9 से पहले इसको 3 और 9 से चेक करते हैं तो इसे ने बोला 9 डिजिवल बाई 9 तो ये तो गलत हो जाएगा उसके बाद इसको चेक करो 9 से ये गया डिजिटल सम अप्लाई कर रहा हूं 6 और 3 नो ये गया बच गया वही 8 और 2 10 10 और 5 15 15 बोले तो 1 पलस में 5 बोले तो 6 तो 6 तो 9 से तो नहीं कट रहा लेकिन 3 से कट रहा है तो B option हमारा ठीक हो जाएगा और मैं कोई चेक करूँगा ही नहीं अगर आप ये सोच रहे हैं और कोई चेक कर लो करने की ज़रूति नहीं है जब आपको पता चल गया ये संख्या है 9 से तो कट नहीं रही है, Digital Sum मैंने 9 वाल अपलाई किया 9 का Divisibility Rule अपलाई किया, उससे पहले मैंने क्या Digital Sum अपलाई करके सारा ही चेक कर लिया तो मैंने remainder निकाल लिया, remainder बचा 6, 6 ना तो 9 से कट रहा है न 3, 3 से कट रहा है, 9 से नहीं कट रहा और मेरे जो डिमांड कर रखे question में वही satisfy कर रही है तो 2 option नमारा ठीक हो जाएगा आपको यह चेक करने की जुरूती नहीं है उसके बाद है यह आज की वीडियो का last question which of the following number is divisible by 9 कौन सा number 9 से divisible है digital sum लगा दो भाई सबसे पहले इस पे 9 यह गया 7 और 2 नो यह गया आठ और चार आठ और चार 12 और तीन 15 15 क्या 9 से कटता है बिलकुल नहीं कटता है one plus में five six हो जाएगा यह नहीं कटता है यह option गलत 9 से इसपे लगा तो 9 से यह गया 4 और पांच और नो यह गया 7 और दो नो गया 3 तीन नो से कटता है नहीं कटता है Beausیں इस पर अप्लाई करतो साथ और दो नो यह गया चहे और तीन नो यह गया बच्छयाँ किया यह पाँच तो नो से नहीं जटता है इसके बाद यह देखो इस पर अप्लाई कर तो नौ से यह गया नो यह गया इंग Además matter Once a अठारा अठारा तो कट रहा है अठारा तो नो से कट रहा है इसको ऐसे कर लगते है वन प्लस में इट नाइन नाइन तो नाइन से कट रहा है तो D option अमारा सही हो जाएगा hope आपको guys ये समझ में आएंगो question thank you so much for watching this video यो वीडियो आपको ठीक लगी तो लाइक करना चैनल पे नए हो तो सब्सक्राइब करना